Hello students, BA Part 2, Sociology First Paper, Lesson 5. Today our topic is problem of human rights violation. Okay, मानवाधिकार उल्लंघन की समस्या। वर्तमान युग में सभी जागरूक लोग यह मानने लगे हैं कि एक स्वस्थ और संगठित समाज के लिए मानव जीवन की सुरक्षा के अतिरिक्त यह भी आवश्यक है कि मनुष्य को ऐसे अधिकार प्राप्त हों जिनके द्वारा वह एक सम्मानित जीवन व्यतीत कर सके। ओके? समाज में सम्मानपूर्वक जीवन व्यतीत करने के लिए, मानव के लिए, मानव के लिए जो अधिकार मिलना आवश्यक है, साधारणतया हम उन्हीं को मानवाधिकार कहते हैं। तो वर्तमान युग में सभी जागरूक लोग यह मानते हैं। क्या मानते हैं? कि एक स्वस्थ और संगठित समाज के लिए मानव जीवन की सुरक्षा के अतिरिक्त यह भी आवश्यक है कि मनुष्य को ऐसे अधिकार प्राप्त हों जिनके द्वारा वह एक सम्मानित जीवन व्यतीत कर सके। समाज में सम्मानपूर्वक जीवन व्यतीत करने के लिए मानव के लिए जो अधिकार मिलना आवश्यक है, साधारणतया हम उन्हीं को मानवाधिकार कहते हैं। ओके? इसका तात्पर्य है कि जीवित रहने के अधिकार से लेकर अपनी सांस्कृतिक पहचान को बनाए रखने तक से संबंधित अधिकार तथा सामाजिक और आर्थिक अधिकारों से लेकर एक निष्पक्ष राजनीतिक सहभागिता तक के सभी अधिकार मानवाधिकार की परिधि में आ जाते हैं। एक विभेदकारी एक विभेदकारी सामाजिक व्यवस्था अथवा कुछ विशेष आर्थिक या राजनीतिक दशाओं के अंतर्गत। जब मानव को सम्मानित जीवन से संबंधित किसी अधिकार से वंचित किया जाता है, ओके, किसी अधिकार से वंचित किया जाता है, तब इसी को हम मानवाधिकार हनन भी कहते हैं। कुछ समय पहले तक की राजशाही और सामंतवादी व्यवस्थाओं के समाज के दुर्बल, अक्षम और असहाय लोगों के मानवीय अधिकारों का हनन करके उन्हें एक उपेक्षित और प्रताड़ित जीवन बिताने के लिए बाध्य करना एक सामान्य बात थी। लोकतांत्रिक मूल्यों पर आधारित वर्तमान व्यवस्था में मानवाधिकार के उल्लंघन को केवल एक अनैतिक व्यवहार के रूप में ही नहीं देखा जाता, बल्कि कानून के द्वारा इसे एक अपराधी व्यवहार भी माना जाने लगा है। ओके?
इसके बाद भी यह सच है कि विभिन्न समाजों में, विभिन्न समाजों में मानवाधिकार हनन से संबंधित विभिन्न तरह के व्यवहार आज भी व्यापक रूप से देखने को मिलते हैं तथा इनके निवारण के लिए बनाए गए विभिन्न कानूनों का उल्लंघन करना, विभिन्न वर्गों द्वारा अपनी शक्ति या सामाजिक मर्यादा के आधार के रूप में देखा जाने लगता है। इसी रूप में मानवाधिकार उल्लंघन एक गंभीर सामुदायिक समस्या बन जाती है। ओके, बहुत लंबे समय से भारतीय सामाजिक व्यवस्था जाति के असमानताकारी मूल्यों पर आधारित होने के कारण अनेक दोषों का शिकार रही, जिनके फलस्वरूप समाज के एक बड़े वर्ग को सम्मानपूर्वक अधिकार पाने और क्षमताकारी जीवन व्यतीत करने के लिए अवसर नहीं मिल सके। धीरे धीरे इन असमानताकारी मूल्यों ने धर्म और पवित्रता के नाम पर एक संस्थागत रूप ले लिया। भारत में स्वतंत्रता से पहले एक अस्पृश्यता का जो रूप विद्यमान था, वह यूरोप के अनेक देशों में गुलामों की दशा में भी अधिक अमानवीय था। इस संदर्भ में मानवाधिकार हनन की समस्या तथा इसके विभिन्न रूपों को समझने से पहले यह जानना आवश्यक है कि मानवाधिकार की अवधारणा क्या है तथा संसार के विभिन्न देशों में मानवाधिकार की चेतना किस तरह विकसित होना आरंभ हुई। ओके, अब है हमारा मानवाधिकार का अर्थ, meaning of human rights. Okay, तो मानवाधिकार किसे कहते हैं? वर्तमान युग में देखिए सभी लोग जागरूक लोग ये मानते हैं कि स्वस्थ और संगठित समाज के लिए मानव जीवन की सुरक्षा के अतिरिक्त यह भी आवश्यक है कि मनुष्य को ऐसे अधिकार मिले जिससे वो एक सम्मानित जीवन व्यतीत कर सके और समाज में सम्मान पूर्वक जीवन बिताना ही और मानव के लिए जो अधिकार मिलने जरूरी हैं, साधारणतः हम उन्हीं को मानवाधिकार कहते हैं। ओके, अब नेक्स्ट है मीनिंग ऑफ Human Rights, मानवाधिकार का अर्थ। संयुक्त राष्ट्र संघ ने मानवाधिकार को परिभाषित करते हुए यह स्पष्ट किया। अब संयुक्त राष्ट्र संघ ने मानवाधिकार का अर्थ स्पष्ट करते हुए, मतलब मानवाधिकार को परिभाषित करते हुए यह स्पष्ट किया है। क्या स्पष्ट किया है? कि मानवाधिकार का संबंध उन अधिकारियों से है। ओके ओके, संयुक्त राष्ट्र संघ ने मानवाधिकार को परिभाषित करते हुए यह स्पष्ट किया। क्या स्पष्ट किया है?
कि मानवाधिकार का संबंध उन सभी अधिकारों से है जो मनुष्य को एक मानवीय जीवन जीने के लिए आवश्यक है। इसका तात्पर्य है कि ऐसे सभी अधिकार जिनकी सहायता से सभी स्त्री पुरुष बिना किसी विभेद के समाज में एक सम्मानित जीवन व्यतीत करने के अवसर प्राप्त कर सकें। ओके, उन्हीं को हम मानवाधिकार कहते हैं। ओके, मानवाधिकार शब्द का सामान्य अर्थ उन सभी अधिकारों से है जो मानव के एक गौरवपूर्ण और सम्मानित जीवन जीने के लिए जरूरी है। राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इनके अंतर्गत उन सभी अधिकारों का समावेश होता है जिनका संबंध व्यक्ति के सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और नागरिक जीवन से है। मानवाधिकार का संबंध किसी एक व्यक्ति अथवा एक वर्ग से नहीं होता है। इन अधिकारों की प्रकृति सार्वभौमिक और परस्पर संबंधित होती है। सन 1993 के वियना घोषणा पत्र, वियना डिक्लेरेशन में यह स्पष्ट किया गया कि मानवाधिकार मानव का एक अपरिहार्य अधिकार है तथा किसी भी दूसरे अधिकार की तुलना में यह अधिक महत्वपूर्ण है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने मानवाधिकार को परिभाषित करते हुए स्पष्ट किया कि मानवाधिकार का संबंध उन सभी अधिकारों से है जो मनुष्य को एक मानवीय जीवन जीने के लिए आवश्यक है। ओके, इसका तात्पर्य ऐसे सभी अधिकार जिनकी सहायता से सभी स्त्री पुरुष बिना किसी विभेद के समाज में एक सम्मानित जीवन व्यतीत करने के अवसर प्राप्त कर सकें, उन्हीं को हम क्या कहते हैं? मानवाधिकार कहते हैं। ओके, मानवाधिकार की प्रकृति अनेक दूसरे अधिकारों से भिन्न होती है। इस भिन्नता को इस अर्थ में, यह भिन्नता जो है इस अर्थ में देखने को मिलती है कि ये अधिकार सभी मानव प्राणियों को मानव होने के नाते स्वयं प्राप्त हो जाते हैं। ओके, जो बिना किसी विभेद के सभी मनुष्यों पर समान रूप से लागू होते हैं और इन अधिकारों की प्रकृति को कुछ विशेषताओं के आधार पर भी निम्नांकित रूप से समझा जा सकता है। Okay, human rights. Human rights include the rights of life and liberty, freedom from slavery and torture. Okay, तो Human Rights के अनुसार ये जो Human Rights हैं, Human Rights इसमें इंक्लूडेड क्या क्या शामिल होता है? मानवाधिकार में क्या क्या शामिल होता है? राइट्स टू लाइफ, जीवन के कुछ इसमें अधिकार जैसे लिबर्टी, स्वतंत्रता चाहता है वो, ठीक है, फ्रीडम मतलब लिबर्टी आज़ादी, फ्रीडम फ्रॉम स्लेवरी, स्लेवरी मतलब गुलामी से बिल्कुल आज़ादी चाहता है, टॉर्चर जो शोषण होता है व्यक्ति का, और जो दास का जो मतलब सेवक का एक, एक सेवक मतलब एक बंधुआ मजदूर की तरह वो समय अपना जीवन नहीं यापन करना चाहता है। Human Rights में होता है कि व्यक्ति की लाइफ जो है बिल्कुल फ्री फ्रॉम From the liber from the torture and slavery okay तो Human Rights में क्या क्या शामिल होता है? राइट्स टू लाइफ जीवन के कौन कौन से अधिकार, जिसमें लिबर्टी होनी चाहिए फ्रीडम होनी चाहिए, किससे? फ्रॉम स्लेवरी और टॉर्चर से। Okay in other word we can say दूसरे शब्दों में ये होता है Human Rights क्या होते हैं? आर द बेसिक राइट्स ये बेसिक राइट होते हैं and freedom that belong to every person in the world और फ्रीडम जो स्वतंत्रता होती है, वो हर व्यक्ति संसार में जितने भी व्यक्ति होते हैं, सबसे बिलोंग करती है। फ्रॉम बर्थ अंटिल डेथ मतलब जन्म से लेकर मृत्यु तक। ओके अब है characteristics of human rights characteristics of human right first है स्वाभाविक विकास सेकंड विभेदीकरण थर्ड गतिशील पक्ष फोर्थ निष्पक्ष राजकीय तंत्र नेक्स्ट वैधानिक संस्था एंड नेक्स्ट मौलिक स्वतंत्रता एंड नेक्स्ट संशोधन। ओके अब है इनकी विशेषताएँ। मानवाधिकार का संबंध। पहला है आपका स्वाभाविक विकास। ओके स्वाभाविक विकास। देखिए, मानवाधिकार का संबंध व्यक्तियों से न होकर उसके द्वारा नियुक्त अधिकृत संस्थाओं द्वारा होता है। ओके अब है आपका निष्पक्ष राजकीय तंत्र। निष्पक्ष राजकीय तंत्र मानवाधिकार का संबंध व्यक्तियों से न होकर सरकार अथवा उसके द्वारा नियुक्त अधिकृत संस्थाओं द्वारा होता है, जिन्हें व्यक्ति स्वयं प्राप्त नहीं कर सकता, इन्हें प्राप्त करने के लिए एक निष्पक्ष राजकीय तंत्र की आवश्यकता होती है। अब नेक्स्ट है वैधानिक संस्था। वैधानिक संस्था। वैधानिक संस्था में क्या होता है? बताइए। वैधानिक संस्था में क्या है? मतलब what is the mean of the वैधानिक संस्था? ओके वैधानिक संस्था। वैधानिक संस्था मानवाधिकार वे हैं जिनका संरक्षण राज्य द्वारा बनाए गए कानून द्वारा होना आवश्यक है। और यदि इन अधिकारों के बारे में किसी तरह का विवाद ना हो तो इसका निपटारा एक ऐसी स्वतंत्र और निष्पक्ष वैधानिक संस्था के द्वारा होना आवश्यक है, जो विद्यमान कानूनों के अंतर्गत खुले रूप से एक न्यायिक निर्णय दे सके। ओके, नेक्स्ट है मौलिक स्वतंत्रता। मौलिक स्वतंत्रता इस अर्थ में मानवाधिकार उन अधिकारों की श्रेणी से संबंधित है जिन्हें मौलिक स्वतंत्रता तथा मानवीय सुरक्षाओं के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं। नेक्स्ट है आपका स्वाभाविक विकास। ओके, नेचुरल डेवलपमेंट। इसका तात्पर्य है कि मानवाधिकार का संबंध व्यक्ति तथा राज्य विभिन्न व्यक्तियों के बीच स्थापित होने वाले संबंधों की प्रकृति का निर्धारण करने से होता है। और नेक्स्ट है आपका विभेदीकरण। विभेदीकरण उदाहरण व्यक्ति की निजता को बनाए रखना, सभी तरह के विभेदों का उन्मूलन उन्मूलन करना, विचारों की विचारों को पूर्ण स्वतंत्रता देना अथवा किसी भी व्यक्ति द्वारा एक व्यक्ति या समूह का उत्पीड़न रोकना राज्य के लिए आवश्यक है। अब नेक्स्ट है आपका संशो गतिशील पक्ष।
मानवाधिकार का संबंध एक सुरक्षित नागरिक समाज से है। इन अधिकारों को नागरिकता का गतिशील पक्ष कहा जा सकता है। अब नेक्स्ट है आपका संशोधन। संशोधन राज्य के लिए आवश्यक है कि समकालीन दशाओं के अनुसार कानूनों में इस तरह का संशोधन संशोधन करें जिससे मानव अधिकारों का हनन न हो सके। Okay, tomorrow our topic is मानवाधिकार का संक्षिप्त इतिहास, brief history of human rights. Thank you for watching this YouTube channel.